हेलो, मैं doctor U K verma, professor GD memorial homeopathic medical college and hospital, teacher in the department of Organon of medicine. Friends, आज 25 अप्रैल है और 25 अप्रैल जो है वो विश्व मलेरिया दिवस के रूप में जाना जाता है। आइए आज हम जानते हैं कि विश्व में मलेरिया की क्या स्थिति है, मलेरिया क्यों होता है, मलेरिया किन लोगों को विशेषकर होता है, इनके क्या लक्षण हैं और क्या इसमें होम्योपैथिक में उपचार है या नहीं है। अभी तक जानकारी है कि विश्व में कुल 24 करोड़ 10 लाख मलेरिया के मामले यानी 241 मिलियन केसेस विश्व में 2020 में रिकॉर्ड हुए और छह लाख सत्ताईस हजार लोगों की मलेरिया से मृत्यु हो गई। विश्व में सबसे अधिक मलेरिया अफ्रीका सहारा में होता है और ऐसा नहीं है कि केवल अफ्रीका में होता है, इसके अलावा एशिया, लैटिन अमेरिका, यूरोप, कुछ भाग, आ, अन्य भाग विश्व में भी मलेरिया होता है। विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी कि डब्ल्यू एच ओ के अनुसार भारतवर्ष में प्रतिवर्ष डेढ़ करोड़ केसेस मलेरिया के दर्ज होते हैं और उसमें 19 से बीस हजार लोगों की मृत्यु भी हो जाती है। तो मलेरिया एक ऐसी बीमारी है जो पूरे विश्व को परेशान करती है। ये एक एपिडेमिक एपिडेमिक डिजीज भी है। तो मलेरिया क्यों होता है और कैसे होता है, इसके बारे में जानकारी के लिए हम लोग कुछ चर्चा करेंगे। मलेरिया एक प्रोटोजोल बीमारी है और यह प्लाज्मोडियम पैरासाइट के कारण से होता है। प्लाज्मोडियम का ट्रांसमिशन या विस्तार फीमेल एनोफिलस के काटने, मच्छर के काटने से होता है और मलेरिया के काटने से काटते वक्त जो मॉस्किटो जो होते हैं फीमेल एनोफिलिस, उसके सलेवरी ग्लैंड से जो कुछ लार्वा रहते हैं जो ह्यूमन में ट्रांसमिट हो जाते हैं और इससे फिर कुछ दिन इंक्यूबेशन पीरियड के बाद उनको मलेरिया के लक्षण आ जाते हैं। मलेरिया एक साथ में चूँकि कई लोगों को एक ही समय पर एक ही स्थान पर होता है, इसलिए इसको एपिडेमिक का भी नाम दिया गया, यानी कि महामारी का नाम दिया गया है। मलेरिया से ज़्यादातर वैसे लोग पीड़ित होते हैं जो कुपोषण का शिकार रहते हैं, उनकी इम्यूनिटी कमज़ोर रहती है और ख़ास करके वो लोग ससेप्टेबल होते हैं, यानी अति संवेदनशील होते हैं, उनको ये मलेरिया हो जाता है। मलेरिया में कुछ लक्षण जो बेसिक लक्षण है वो है कि ठंड और कपकपी होकर के बुखार का आना, बुखार के बाद फिर पसीना का आना और ज्वर का कम हो जाना, ये एक विशेष लक्षण है। इसके साथ ही किसी को पेट में दर्द, किसी को दस्त यानी कि पतला पैखाना होना, उल्टी होना, साथ में शरीर दर्द, बदन दर्द, ऐसे कई लक्षण हैं। भूख का नहीं लगना, ऐसे लक्षण के समूह से मलेरिया की पहचान होती है। लेकिन इसकी मुख्यतः पहचान करने के लिए इस बात पर होती है कि इसका जो बुखार होता है निश्चित समय पर ही आता है और हमेशा बुखार ठंड और कपकपी के साथ आता है और ठंड और कपकपी के साथ बुखार तभी कमता है जब पसीना आ जाता है। ऐसा अक्सर देखा गया है। इसके एक और लक्षण है कि ये रोज नहीं, कभी एक दिन छोड़ करके या कभी दो दिन या हर थर्ड डे या हर फोर्थ डे पे इसका रिपीटेशन होता है, यानी कि इसमें इंटरमिटेंसी रहती है। मलेरिया है या नहीं, या कौन सा पैरासाइट से आ, किसी व्यक्ति या कोई पेशेंट ग्रसित है, इसको जानने के लिए हमको ब्लड टेस्ट कराना पड़ता है, जिसमें ब्लड पेरिफेरल स्मीयर से मलेरिया पैरासाइट की जांच की जाती है। उससे ये भी पता चलता है कि ये प्लाज्मेडियम प्लाज्मोडियम वाइवेक्स से है या ओवेल से है या फाल्सीपेरम से है। और इसके अलावा कुछ जांच सीरोलॉजिकल टेस्ट भी होते हैं, आरडीडीटी करा सकते हैं, रैपिड डायग्नोस्टिक टेस्ट करा सकते हैं, ऐसी कई चीज़ें हो सकती है। होम्योपैथिक में मलेरिया की कई दवाइयाँ हैं और इससे न केवल मलेरिया ठीक होता है बल्कि बार बार किसी व्यक्ति को जो मलेरिया होता है वो भी पूर्ण रूप से ठीक हो जाता है। मलेरिया बीमारी एक इंटरमिटेंट डिजीज के डिजीज है और इसके बारे में आपको ये भी जानकारी दे दें, अगर कोई होम्योपैथिक के स्टूडेंट या टीचर सुन रहे होंगे, कि ऑर्गेनन ऑफ मेडिसिन यानी फिलोसफी ऑफ होम्योपैथी में ऑर्गेनन में एफआरएस नंबर 230 से लेके 245 तक इसमें इसकी चर्चा की गई है। मलेरिया के लिए अगर हम दवा की बात करें तो सबसे पहली दवा जो आती है वो चाइना है और चाइना वो दवा है जिससे होम्योपैथिक चिकित्सा जगत में क्रांति आया और होम्योपैथी का आविष्कार भी हुआ इसी चाइना से। इसके अलावा Chininum sulph, arsenic alb, Rhus tox, Gelsemium, Eupatorium perfoliatum और ऐसी कई दवाइयां हैं जो कि होम्योपैथिक में दवाइयां दी जाती हैं। होम्योपैथिक चिकित्सा में महत्वपूर्ण बात यह है कि ये विशेष से विशेष स्थिति की दवा रोगी को विशेष चरित्रगत लक्षणों के आधार पर दी जाती है, जिससे रोगी पूर्णतः निरोग हो जाता है। जैसे रोगी को बुखार कब और कितने दिन बाद आ रहा है, दो दिन पे आ रहा है या चार दिन पे आ रहा है, क्या बुखार के साथ साथ पसीना आता है तो बुखार कमता है या नहीं कमता है, या बुखार के साथ उसकी प्यास कैसी रहती है। ऐसे ही कई मानसिक लक्षण, जैसे कि मानसिक लक्षण क्या है, मानसिक बेचैनी कैसी है, शारीरिक बेचैनी कैसी है, ऐसे कई भूख कैसी है, इन सब बातों पर गौर करके एक इंडिविजुअलाइजेशन किया जाता है एक केस टेकिंग करने के बाद, और उसके अनुसार से उसकी दवा की चयन की जाती है और उस पेशेंट को वो दवा दी जाती है और उस दवा को देने से रोगी अधिकतर ठीक हो जाया करते हैं।
आप लोगों को ये कहना बहुत ही आवश्यक है इस समय कि आप लोगों को स्वयं से होम्योपैथिक चिकित्सा किसी भी रोग के लिए नहीं लेनी चाहिए, चाहे मलेरिया भी क्यों ना हो। आप लोगों को अगर चिकित्सा लेनी है तो अनुभवी और ज्ञानी होम्योपैथिक चिकित्सक के परामर्श से ही आपको होम्योपैथिक दवा लेनी चाहिए। और साथ साथ कि कभी भी कि ये एक दवा है जो कोई विशेष व्यक्ति ने खाया, उसको ये चीज़ ठीक हो गया, इसलिए वो भी वही दवा सभी लोग खाएं, ये होम्योपैथिक में नहीं होता है। होम्योपैथिक में ऐसी बातें नहीं है। हर इंडिविजुअल पर्सन के लिए अलग अलग दवाई होती है, चूँकि हर व्यक्ति का अलग कॉन्स्टिट्यूशन होता है, अलग मेंटल एंड कॉर्पोरियल मेकअप होता है, उसके लिए इंडिविजुअलाइजेशन करना जरूरी है। आज मलेरिया दिवस है, हमने बहुत ही संक्षिप्त में आज मलेरिया के बारे में कुछ चर्चा की, इसके फिजियोपैथोलॉजी या पैथोफिजियोलॉजिकल एस्पेक्ट्स पे हमने चर्चा नहीं की। तो डियर फ्रेंड्स, मैं ये कहना चाहता हूँ कि आप लोग स्वस्थ रहें, खुश रहें, निरोग रहें और हैप्पी रहें। और मलेरिया दिवस पे आज इतना ही, फिर कभी और चर्चा होगी तो करूँगा। धन्यवाद, thank you.